शामली से कैराना विधायक नाहिद हसन ने अपने निजी खर्च से कैराना क्षेत्र के 600 परिवारों को भोजन उपलब्ध कराए जाने का निर्णय लिया है, जिसकी शुरुआत उन्होंने 15 लाख रुपए से की है और आगे भी 50 लाख रुपए का बजट बनाया गया है, ताकि संकट की इस घड़ी में कोई भी व्यक्ति भूखे पेट ना रहे। उन्होंने डीएम से मुलाकात कर अपने निधि से दिए 10 लाख से भी लोगों को दवाइयाँ उपलब्ध कराए जाने का आह्वान किया। देश भर में लोग कोरोना वायरस से जूझ रहे हैं, जिसके बचाव को देश में 21 दिनों का लॉकडाउन घोषित कर दिया गया है, जो आगामी 14 अप्रैल तक जारी रहेगा। इसी बीच लोगों को भूखे पेट न सोना पड़े, इसके लिए कैराना विधायक नाहिद हसन ने अपने निजी खर्च से 600 परिवारों को भोजन किट वितरित करने का निर्णय लिया है, जिसके संबंध में सोमवार को उन्होंने जिलाधिकारी जसजीत कौर से मुलाकात की। उन्होंने बताया कि पूर्व में उन्होंने अपनी विधायक निधि से 10 लाख रुपए राहत कोष में दिए थे, जिससे गरीबों को दवाइयाँ उपलब्ध हो सके और अब वे अपने निजी 15 लाख रुपए के खर्च से असहाय 600 परिवारों को भोजन किट वितरित करना चाहते हैं, जिससे प्रत्येक किट में आटा, चीनी, घी, दाल सहित परिवार का गुजर बसर करने का सभी सामान उपलब्ध है। लॉकडाउन में लोगों की मदद करने के लिए उन्होंने अपने निजी खर्च से 50 लाख रुपए का बजट बनाया, जिससे लोगों को जरूरतों के सामान के साथ दवाइयां भी उपलब्ध हो सके, लोगों में भगदड़ न मचे, इसके लिए वे प्रशासन के सहयोग से लोगों को सामान वितरित करेंगे। जिलाधिकारी ने असहाय लोगों की मदद में पूर्ण रूप से सहयोग देने का भरोसा दिलाया। कैराना विधायक नाहिद हसन द्वारा की गई इस पहल से लोगों को मदद मिलेगी और इससे अन्य लोगों को भी प्रेरणा मिलेगी।